Hello my dear friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel civil engineering chapter wise में। आज की वीडियो में हम कंटिन्यूशन पार्ट डिस्कस करेंगे disaster management का। इसमें हम डिस्कस करेंगे Rescue Workers, जिसमें survivor, untrained worker, trained worker, इन सभी को, और साथ ही साथ Rescue Plan क्या होता है, Reconnaissance एंड Problem solving जो इसमें स्टेप्स होते हैं वो क्या होते हैं, इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे channel civil engineering chapterwise को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इन सभी का बेनिफिट ले सकें। Rescue Workers, Rescue Workers क्या होते हैं? जैसे कि नाम इसका बताया है, रेस्क्यू, बचाव करने वाले जो कार्यकर्ता हैं, वर्कर्स हैं, उनको हम Rescue worker बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें मेन कौन-कौन से होते हैं? अगर कहीं पे आपदा आती है तो सबसे पहले वहाँ पे काम करने वाला कौन होता है? वहाँ पे काम करने वाला होता है सर्वाइवर, जो वहाँ पे सर्वाइव कर जाता है, यानी कि जो अच्छी हालत में है, यानी कि इस पे कोई इंजरी नहीं है और वो ऐसी हालत में है कि काम कर सकता है, तो सबसे पहले तो वो ही वहाँ पे काम करना स्टार्ट कर देता है। क्यों? क्योंकि उसके घर परिवार को, अपने आस पड़ोस उसके रिश्तेदारों को, समाज को उसकी ज़रूरत होती है उस समय पे, तो उसलिए वो सबसे पहले वहाँ पे हेल्प करना स्टार्ट करता है। वो खुद ही जो डिब्रीज हैं, जो वहाँ पे ईंट पत्थर उनके ऊपर पड़े हुए होते हैं, उनको हटाने की कोशिश करता है, उनकी बचाव कार्य सबसे पहले वो काम करता है। जैसे यहाँ पर भी आप इस फिगर में देख सकते हैं, ये लेडी है, ये पत्थर उठा के साइड में फेंक रही है, जो कि एक मलबा गिरा हुआ है एक घर का, उसके नीचे से जो आदमी है उनको निकालने के लिए ये सभी आदमी इसी काम में लगे हुए हैं, रेस्क्यू करने में लगे हुए हैं। सबसे पहले है सर्वाइवर, जो सर्वाइव कर जाता है। ठीक, वहाँ पे survivor are those persons who have escape in the danger, that is they are not injured. ठीक है, जो कि डेंजर से बाहर होते हैं, जिसके कोई भी इंजरी नहीं होती, तो सबसे पहले काम वहीं पे ये स्टार्ट करते हैं survivors. The first reaction to the survivor is to help their neighbour and family. तो जो भी उसके आस पड़ोस के लोग हैं, उसकी फैमिली के लोग हैं, तो उनको सबसे पहले वो हेल्प करने की सोचता है। Sometime they don't know what to do but feel that they must do something. Their intention is good but sometime it hamper और interrupt the function of trained rescuer team. ठीक है, तो काफ़ी बार रेस्क्यू जो सर्वेयर्स होते हैं, सॉरी Survivors होते हैं, उनको ये पता नहीं होता कि करना क्या है, हम इनकी हेल्प कैसे करें। वो अपनी इंटेंशन उनकी काफ़ी अच्छी होती है, उनका मन करता है कि हम कुछ मदद करें, किसी आदमी को बचाएं, कोई किसी की हेल्प कर दें, बट वो अच्छे से ये कर नहीं सकते क्योंकि उनको ट्रेनिंग इस चीज़ की नहीं दी सकती और वो काफ़ी बार इमोशनल होके और ऐसा काम करना स्टार्ट कर देते हैं कि मैं ही करूँगा ये काम, तो मैं ही हटाऊँगा इन सारी चीज़ों को, तो जिससे कि ये रुकावट पैदा कर सकते हैं जो रेस्क्यू टीम वहाँ पे होती है। ठीक है, उनके इमोशंस इनके बीच में आ सकते हैं कि पहले आप मेरी फैमिली को बचाइए, वहाँ पे आप मत जाइए, वहाँ पे बाद में चले जाइए। तो ऐसे ही वो कई बार ये काम करने में रुकावट पैदा कर सकते हैं, उनके इमोशंस बीच में आ सकते हैं। But survivors are first one to help victim. तो सबसे पहले वहाँ पे जो होते हैं वो हमारे Survivors होते हैं। For example, in case of fire और toxic gas exist at the site of emergency, the first group to start rescue work is of the survey sorry survivor. जो सर्वाइव वहाँ करते हैं तो सबसे पहले ही वो ही वहाँ पे काम करते हैं। But there is danger also involve with this group to rescue worker because they are untrained. ठीक है, बट जैसे आग लगी हुई है कहीं पे और वहाँ पे आस पड़ोस के जो आदमी है उनकी इंटेंशन है कि हम हेल्प करें, बट उनको पता नहीं है आग जब लगी होती है तो उस टाइम पे कैसे काम करते हैं वहाँ पे। ठीक है, उसके लिए उनको ट्रेनिंग नहीं मिली होती, तो वो अगर इस टाइम पे आग बुझाने की कोशिश करते हैं तो वो खुद ही उसमें आ सकते हैं, खुद ही अफेक्ट उस आग का उनके ऊपर पड़ सकता है, वो भी नुकसान में आ सकते हैं, इंजर्ड हो सकते हैं, मर सकते हैं। तो ये सर्वे जो सर्वाइव करते हैं वो उनका काम नहीं होता, बट इंटेंशन अच्छी होती है कुछ काम करने की, उनकी इच्छा होती है तो वो काम करना स्टार्ट करते हैं। इसीलिए सबसे पहले जो हमारे वहाँ पे काम करते हैं वो होते हैं Survivors. ओके, फिर आता है Untrained पीपल। Untrained पीपल हमारे वही होते हैं जो कि आस पड़ोस के जो लोग होते हैं वहाँ पे काम करने के लिए आते हैं, वहाँ पे जान को बचाने के लिए, एक दूसरे की मदद करने के लिए वहाँ पे ये आते हैं। The second group of rescue worker are those people who are witness of the event और are in the neighbourhood of the event. तो जो भी वहाँ पे इवेंट, जो भी घटना वहाँ पे होती है तो उसका जो चश्मदीद गवाह होता है, आस पड़ोसी वहाँ पे होता है, तो सबसे पहले तो हमारे सर्वाइवर होते हैं जो बचते हैं, फिर आती है आस पड़ोस की टीम, आस पड़ोस में जो रहते हैं वो वहाँ पे आते हैं और काम करना स्टार्ट करते हैं, वहाँ पे बचाव कार्य खुद ही स्टार्ट कर देते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे आदमी बचाव कार्य में लगे हुए हैं। यहाँ से सामान को उठा के नीचे कोई दबा हो तो उसको ये रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं।
Some of these people have a desire to help the victims. सभी की ये इच्छा होती है कि वो जो विक्टिम्स हैं उनको बचा सके। They also bring necessary things with them and can be very effective if these thing are properly serviced. Okay, अगर वहाँ पे ये सारी चीज़ें, ये सारे आदमी वहाँ पे आते हैं तो कोई आदमी वहाँ पे अपने साथ कोई कटिंग मशीन ये सारी चीज़ लेके आ सकता है और आदमियों की हेल्प करने के लिए कंपोनेंट्स को ये काट सकता है उनको उसके नीचे से निकालने के लिए। But a large number of people are curious and just want to watch without helping rescuer and victims. तो काफ़ी सारे आदमी, इसमें सौ में से आदमी अगर बात करें तो अस्सी परसेंट आदमी तो दूर से ही देख के खड़े खड़े देखते रहते हैं, वो बिल्कुल भी हेल्प नहीं करते। ठीक है, they can cause interference in rescue operation and should be control. ठीक है, तो और बीस परसेंट आदमी ही जो अपनी इंटेंशन से, अपनी इच्छा से काम करते हैं वहाँ पे, उनकी हेल्प करते हैं, रेस्क्यू टीम होती है उनके साथ ये सहयोग करते हैं और बचाव कार्य में मदद करते हैं। तो ये थे अनट्रेंड पीपल। नेक्स्ट आता है ट्रेंड पीपल। ट्रेंड पीपल्स कौन से होते हैं? जैसे एनडीआरएफ है, उनको स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है ऐसी सिचुएशंस में कैसे काम करते हैं। ठीक है, काफ़ी सारे एनजीओज होते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, इनके साथ प्रॉपर ड्रेस होती है, हेलमेट्स होती हैं, जो सेफ्टी गियर्स होती हैं वो सारे ये अपने साथ लेके चलते हैं और अच्छे से काम कर सकते हैं एज़ कंपेयर टू जो हमारे Untrained workers यहाँ पे होते हैं। These are the last one to arrive at the scene. Okay, सबसे लास्ट में ये आते हैं। These are the trained rescuer. ये ट्रेंड रेस्क्यूअर होते हैं, ट्रेंड बचाव कार्य, बचाव कार्य करने वाले होते हैं from police, fire, NGOs and state emergency departments. ठीक है, तो ये यहाँ से हो सकते हैं। These people know what to do and how to use the available resources and material. तो इनको पता होता है कि कैसे काम करना है, जो वहाँ पे मटेरियल अवेलेबल है उनको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं सफाई का काम करने में या फिर रेस्क्यू करने के काम में, उन सभी काम कैसे यूज़ कर सकते हैं। They can also take the help of untrained people effectively to carry out rescue operations in a proper way. तो ये जो ट्रेंड पीपल होते हैं ये कई बार हेल्प ले लेते हैं वहाँ के लोकल पर्सनस की, वहाँ पे जो Untrained पीपल होते हैं कि आप आइए हमारे साथ काम करवाइए और आप ऐसे ऐसे काम कीजिए हमारी गाइडेंस में और ऐसे आप इनको बचा सकते हैं, तो उनकी हेल्प ये ले सकते हैं। ठीक है, तो ये होते हैं ट्रेंड पीपल। अब आता है Rescue Plan.
Rescue plan क्या होता है? The rescue operation should be performed in a planned way. तो जो भी रेस्क्यू ऑपरेशन होता है वो एक प्लान वे में हो तो सबसे अच्छा होता है, उसका जो रिजल्ट आता है वो बेहतरीन होता है। अगर इसको हम एक इरेगुलर मैनर में एक्टिविटीज़ को सबको हम अरेंज करते हैं और उसको एग्जीक्यूट करते हैं तो उसका रिजल्ट बहुत ही पुअर आता है, बहुत ही ख़राब आता है। बट Rescue Plan पहले से ही हम उसकी तैयारी करते हैं, प्रिपेयर करते हैं और उसको फिर हम एग्जीक्यूट करते हैं तो उसमें काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है और जो डिज़ास्टर हो, जो आपदा आती है, उसके इफ़ेक्ट काफ़ी हद तक ये कम कर सकता है। Okay, it consist of the following major steps. ये इसमें सबसे पहले मेजर स्टेप है द Reconnaissance. Reconnaissance क्या होता है? इसमें वहाँ पे जो कैजुअल्टीज़ हुई हैं उनका रिकॉर्ड इकट्ठा किया जाता है। जैसे इसमें फर्स्ट है the number and location of casualty. उस एरिया में कितनी कैजुअल्टीज़ हुई हैं, उनकी लोकेशन और उनका नंबर, ये डाटा वो इकट्ठा किया जाता है। Reconnaissance इस टाइप के हमारे जो फेज है इसमें। Dangerous situation such as gas leak, electricity, overhanging wall, unsafe structural components, anything else which may be endangered rescuer work और सर्वाइवर। ठीक है, तो जो वहाँ पे गैस लीक अगर हो तो उसको चेक करता है। इलेक्ट्रिसिटी की वायर है वहाँ पे, वो पीछे से कनेक्शन पावर ऑफ उसकी करवाई जाती है। ओवरहैंगिंग वाल है, जो ओवरहैंगिंग लटकी हुए कोई पोर्शन होते हैं बिल्डिंग के जो अच्छे से गिर नहीं पाते नीचे, वो लटके हुए रहते हैं, तो वो खतरनाक होते हैं कि वो किसी भी टाइम गिर सकते हैं, तो उसको भी ये मार्क करते हैं कि इस पॉइंट पे जाना नहीं है, यहाँ पे ओवरहैंगिंग कोई मटेरियल है, ये गिर सकता है। ठीक है, अनसेफ स्ट्रक्चर, अगर कोई वहाँ पे बिल्डिंग टूटने वाली है अर्थक्वेक की वजह से और टूटी ना हो, बट ऐसी हो कि कभी भी किसी भी टाइम ये टूट सकती हो। ठीक है, अनसेफ स्ट्रक्चर ये भी मार्क कर लेते हैं। कंपोनेंट्स हैं जो अलग-अलग जो भी खतरनाक लगते हैं और रेस्क्यू टीम के लिए और जो Survivors हैं उनके लिए, वो सारे इन चीज़ को मार्क करते हैं, इनका रिकॉर्ड बनाते बना के रखते हैं। एक्सेस टू द कैजुअल्टी, और जो कैजुअल्टी है जो वहाँ पे किसी को चोट लगी है जो, तो वहाँ तक कैसे जाना है रेस्क्यू टीम को, तो वो भी इसमें डिस्कस किया जाता है। The extent and type of damage, तो वहाँ पे कितने एक्सटेंट तक डैमेज हुआ है, कितना भारी अमाउंट में डैमेज हुआ है जान और माल का, तो वो इसमें नोट किया जाता है। Emergency services available and disrupted. Emergency service वहाँ पे जो अवेलेबल है और जो नहीं है वहाँ पे अवेलेबल, उन सभी का रिकॉर्ड वहाँ पे बनाया जाता है कि किसकी ज़रूरत है और किसकी ज़रूरत नहीं है, कौन सी सर्विस हमारे पास अवेलेबल है। जैसे बिजली वहाँ पे है और इलेक्ट्रिसिटी है, तो जो कम्युनिकेशन के लिए टेलीफोन की जो वायर है वो टूट चुकी है, जो पोल्स हैं वो टूट चुके हैं, तो हमें उसका सबसे पहले काम करवाना होता है, उसको भी हम नोट करके रखते हैं। तो इसमें Reconnaissance में सबसे पहले हमारे यही काम होते हैं कि जो डाटा उस एरिया का हम इकट्ठा कर सकते हैं वो हम इकट्ठा करते हैं। Available resources both personal and equipmental, ठीक है, जो इक्विपमेंट्स वहाँ पे अवेलेबल हैं और जो पर्सनस वहाँ पे अवेलेबल हैं उन सभी का रिसोर्स हम एक डाटा बना के रखते हैं, कितने आदमी अवेलेबल हैं, कितनी मशीनरी वहाँ पे अवेलेबल है, हम उसका हम यूज़ कर सकते हैं रेस्क्यू के टाइम पे। तो वो सारा डाटा इकट्ठा किया जाता है और इसी को Reconnaissance बोला जाता है। An approximate analysis of time and task will take the available resources and support agencies. ठीक है, तो अब हम इन सभी जो काम है इसमें कितना टाइम लग सकता है इसका हम एक एस्टिमेट तैयार करते हैं और जो सपोर्ट एजेंसीज हैं उनसे हम बात करते हैं, जैसे कोई एनजीओ है उनसे हम बात करते हैं कि आप आइए और यहाँ पे हेल्प करवाइए हमारी। तो ये सारी चीज़ हमारी वहाँ पे जो Reconnaissance सर्वे होता है इसमें हम रिकॉर्ड करते हैं, इसमें हम मेंशन करके चलते हैं। ठीक है, फिर आता है Problem solving प्रोसेस। अब हमें पता लग गया है Reconnaissance के द्वारा कि किस एरिया है, ये एरिया कितना बड़ा है और इसमें कैजुअल्टीज़ कहाँ कहाँ पे और कितने नंबर में है। ठीक है, और जो भी डेंजरस वहाँ पे पॉइंट है जहाँ पे दोबारा से ये काम हो सकता है गिरने का, या कोई ओवर हैंगिंग वाल पोर्शन है, कोई कंपोनेंट है ऊपर से गिर सकता है, तो उन सभी को हमने मार्क कर लिया। अब वहाँ पे रेस्क्यू काम स्टार्ट करता है। वहाँ पे सबसे पहले देखा जाता है प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, the problem solving process has six step. तो इसके छः स्टेप्स हैं। जैसे फर्स्ट है डिफाइन द प्रॉब्लम। सबसे पहले हम चेक करते हैं कि प्रॉब्लम आखिर है क्या। The problem to be solved should be clearly defines in term of task which is to be performed. If the problem is too large or complex to tackle easily, then it may be divided into number of small elements which are connected properly. Okay? तो हमें सबसे पहले जो वहाँ की समस्या है वो पता करनी होती है और उस समस्या को कैसे हम हल कर सकते हैं, उसको हम कैसे इजीली टैकल कर सकते हैं वो हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो ये आता है डिफाइन द प्रॉब्लम। फिर है स्टेट द एम। अब हमें पता लग चुकी है कि हमारी प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, अब हमारा काम क्या है, सबसे पहले हमारा मोटो क्या है, एम क्या है, वो हमें पता करना है। जैसे भूकंप आया है सबसे पहले तो हमें पता करना है वहाँ पे भूकंप आया था।
ठीक है, डिफाइन हमें पता है, प्रॉब्लम ये है वहाँ पे। ठीक है, अब अब हमारा एम क्या है, वहाँ पे बचाव कार्य स्टार्ट करना है। ठीक है, वहाँ के आदमियों को हमें बचाना है ज़्यादा से ज़्यादा, हम कोशिश करनी है कम समय में। The aim is to clear picture of what the rescue team has to do in order to solve the problem. तो सबसे पहले वहाँ पे जो रेस्क्यू टीम है वो क्या करना, सबसे जो एक्टिविटी सबसे पहले क्या करेगी कि सबसे कम नुकसान हो, तो ये सबसे पहले हमारा काम होता है, हमारा एम होता है। Okay, the aim should be clear, brief and achievable. ठीक है, for example one of the aim during earthquake rescue operation can be to rescue the casualty from the basement floor. ठीक है, तो एम क्या है हमारा, किसी भी, जैसे इसमें बताया गया है एग्जाम्पल के तौर पे, अगर कोई बड़ी बिल्डिंग है तो उसमें बेसमेंट में सबसे ज़्यादा नुकसान हो सकता है, तो हमारा मेन एम क्या होगा, बेसमेंट के आदमी को सबसे पहले रेस्क्यू करना। फिर है कंसिडर द फैक्टर्स। अब जो डिजास्टर वहाँ पे हुआ है उसका कुछ फैक्टर्स यहाँ पे होते हैं, वो क्या होते हैं देखते हैं। Number and location of casualty, casualty वहाँ पे कितनी है, डिजास्टर्स जो प्लेस है, और कितने नंबर, कितने आदमी वहाँ पे कैजुअल्टी हुई, कितने मरे हैं, कितने इंजर्ड हुए हैं और किस किस जगह पे हुए हैं, वो सारे नोट करते हैं। कितना टाइम वहाँ पे लगा है और किस किस टाइम पे क्या क्या एक्टिविटी वहाँ पे हुई है वो नोट किया जाता है। टोपोग्राफी ऑफ द एरिया, जैसे कोई हिली एरिया है वहाँ पे रेस्क्यू टीम को काम करने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी as compare to flat area. Flat area में वो जल्दी से काम करेंगे, वहाँ पे एम्बुलेंस और अदर इक्विपमेंट्स है बहुत जल्दी आएंगे और अच्छे से काम कर पाएंगे। बट जो हिली एरिया है वहाँ पे जल्दी ये नहीं आ पाएंगे। ठीक है, पहाड़ी एरिया में उनको चढ़ाई करना है, फिर वहाँ पे आना है, काम करना है, तो वो जल्दी नहीं कर पाएंगे। फिर है वेदर कंडीशन क्या है वहाँ पे, ये भी काफ़ी इफेक्टिव होता है। Available resources both personal and equipmental, तो अवेलेबल रिसोर्स वहाँ पे क्या है, अगर कोई वहाँ पे इक्विपमेंट्स ही ना हो, काफ़ी दूर पे हो, तो उनको वहाँ से लाना इम्पॉसिबल टाइप का होता है, और अगर वहाँ से लेके आए भी तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, जिससे कि काफ़ी सारी ज़िंदगियाँ जो दबी हुई है, ट्रैप्ड है, वो मरने के चांसेस उनके बढ़ जाते हैं। ठीक है, फिर है सपोर्ट रिक्वायरमेंट्स एंड अवेलेबिलिटी, तो जिस सपोर्ट की ज़रूरत है, जिस सहायता की ज़रूरत है, वो वहाँ पे मेंशन की जाती है। ठीक है, पानी की ज़रूरत है, अगर वहाँ पे पानी नहीं है तो वो भी बताया जाता है। जो भी सहायता वहाँ पे अवेलेबल नहीं है और अवेलेबल करवानी है तो वो इसमें बताया जाता है। कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन वहाँ पे किया जाता है, जो नेटवर्क वहाँ पे टावर्स हैं उनको दोबारा से खड़ा किया जाता है। फिर है प्रियोरिटी ऑफ टास्क, तो सबसे पहले कौन सा काम सबसे प्राइम प्लेस है उनका, तो वो फिर इसमें काम किया जाता है प्रायोरिटी टास्क में, ठीक है। Each factor should be considered and all the if and then should be analysed properly. तो जो भी इसमें उतार चढ़ाव है उन सभी को यहाँ पे कंसिडर किया जाता है, ठीक है। Each factor should lead to some conclusion, ठीक है। तो जो भी फैक्टर्स हैं उनके बेसिस पे जो लीडर है वो एक लीड एक सॉल्यूशन तैयार करता है। जैसे फैक्टर है the person sorry a person leg are trapped under a heavy steel beam, ठीक है। कोई आदमी है तो उसके पैर किसी स्टील बीम के नीचे दब चुके हैं, ठीक है। तो ये इसमें फैक्टर बताया गया। अब इसका कंक्लूजन क्या है, the rescue team must use the cutting and lifting equipment carefully to free the person. तो उसमें उसको क्या करना है, जो रेस्क्यू टीम है वहाँ पे आती है तो वो उसको कट कर सकती है, जो मटेरियल उसके ऊपर गिरा है स्टील बीम का, उसको काट के बच्चे को वहाँ से निकाल सकते हैं, या फिर जो लिफ्ट कर सकते हैं हम किसी क्रेन के थ्रू उस मटेरियल को। तो ये इसमें बताया गया है फैक्टर्स, ये सारे हैं इसमें फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है। फिर है डिटरमाइन ऑल पॉसिबल सॉल्यूशंस। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, जो भी डिजास्टर के इफेक्ट को कम करने में इफेक्टिव स्टेप्स होंगे तो वो डिस्कस किए जाते हैं, जो भी इसका सॉल्यूशन हो। फिर है decide on the best possible solution. अब उन सभी जो फैक्टर्स हैं और जो सिचुएशंस हैं उनके बेसिस पे सबसे अच्छा रास्ता क्या होगा वो डिसाइड किया जाता है। ओके, उसको डिसाइड करने के बाद फिर आता है plan. On the basis of best possible solution the plan is developed, ठीक है। तो सबसे अच्छा जो आपका सॉल्यूशन होगा उसी पे हम प्लान को बनाते हैं, डेवलप करते हैं। The plan must be simple and it must related directly to the aim. Okay, तो जो हमारा एम होता है तो वो उससे डायरेक्टली रिलेटेड होता है, ठीक है। When the rescue plan is completed it should be checked thoroughly with proper reasoning. जब रेस्क्यू का काम कंप्लीट हो चुका है किसी आपदा के दौरान, ठीक है, बचाव कार्य कंप्लीट हो चुका है अच्छे से, तो सारे जो एक्टिविटीज़ इस दौरान हुई हैं उन सभी को अच्छे से प्रॉपरली रीजनिंग करके एनालाइज किया जाता है, ठीक है। यानी कि आगे अगर कोई ऐसी दिक्कत आती है, कोई आपदा ऐसी आती है, तो हम इस डाटा को जो अभी हुआ है दोबारा भी हम यूज़ कर सकते हैं, तो इसलिए इसको रिकॉर्ड करके रखता रखा जाता है, रिकॉर्ड मेंटेन इसका किया जाता है। After the rescue plan is prepared the resume team should start the action without delay, ठीक है। तो जैसे ही ये सारी चीज़ काम स्टार्ट होते हैं, ख़त्म होते हैं, तो हमें जो रेस्क्यू का काम है वो स्टार्ट कर देना चाहिए बिना किसी देरी के। The team leader should decide the Decide and display person for various task and give priority to them. तो अब जो लीडर है वो इसको अच्छे से काम को डिस्ट्रीब्यूट करता है ताकि काम जल्दी से, स्पीड से और अच्छे तरीके से काम हो सके, बचाव कार्य जल्दी से जल्दी काम हो सके। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे बताइए, लाइक कीजिए मेरी वीडियो को, शेयर कीजिए अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, have a good day.